Okay, hello everyone, I hope you all are doing good. इसके पहले जो है एक्सप्लोजिव एक्ट पढ़ने वाले हैं और एक्सप्लोजिव एक्ट का ये सेकंड पार्ट है। पहले पार्ट में हमने सेक्शन वन से लेके सेक्शन सिक्स तक उसका प्रियम्बल और जो भी बातें हैं वो सारी हमने करी थी। वहाँ पर हमने ट्रिक्स भी देखी थी और बहुत सारी बातें की थी, डिटेल में हमने समझा था। इस वीडियो में हम जो है सेक्शन सेवन से ये जो एक्सप्लोजिव एक्ट है आपका ये पूरा कंप्लीट हो जाएगा। सेक्शन सेवन से सेक्शन एटीन तक है, बट बीच में बहुत सारा कुछ है जो हमें नहीं पढ़ना, बट हम पढ़ेंगे ज़रूर, बट इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। ओके, सो सेक्शन सेवन से हमें शुरू करना था, तो without wasting any more time चलिए शुरू करते हैं। सेक्शन सेवन बात करता है power to make rules conferring powers of inspection, search, seizure, detention and removal के बारे में बोल रहा है। अब जैसा कि आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है कि सेक्शन सेवन का, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था, हमने देखा था कि सेक्शन की जो हेडिंग है उसी से हमें इंटरप्रेट करना है कि सेक्शन किस बारे में बात कर रहा होगा, क्योंकि जब आप ये करने लगोगे तो एक ऐसी प्रैक्टिस डेवलप हो जाएगी कि इजीली आपको सेक्शन के अंदर क्या चीज़ें हैं वो याद होने लग जाएंगी। तो जैसे कि हम बात करते हैं power to make rules conferring power of inspection, तो हमें इससे ये समझ में आ रहा है सेक्शन के हेडिंग से कि किसी के पास तो पावर है, ठीक है, कि वो या तो रूल्स बना सकता है या जो इंस्पेक्शन, सर्च, सीजर, डिटेंशन से रिलेटेड किसी के बारे में बात हो रही है कि किसी को ऑथराइज वगैरह किया जा रहा है यहाँ पर। तो चलिए अंदर देखते हैं सेक्शन के किस बारे में बात करता है। सबसेक्शन वन बात कर रहा है कि सेंट्रल गवर्नमेंट जो है रूल्स बना सकती है इस एक्ट के कंसिस्टेंट, ऑथराइज कर सकती है किसी ऑफिसर को क्या करने के लिए, ऑब्वियसली बात है इंस्पेक्शन, सीजर, सर्च, डिटेंशन करने के लिए। मतलब कुल मिलाकर सेक्शन सेवन जो है ना, आप सुनते होगे न्यूज़ में कि यहाँ छापा पड़ गया, यहाँ इस छापा पड़ गया, रेड पड़ गई, जो सुनते होगे आप, मूवी भी देखे होगे, इसके ऊपर एक मूवी भी आ चुकी है रेड की। अब क्योंकि ये एक्ट जो हम पढ़ रहे हैं ये एक्सप्लोजिव एक्ट है, तो ऑब्वियस सी बात है कि यहाँ पर रेड और छापा जो है ये इलीगल मनी है उस चीज़ का नहीं, ये एक्सप्लोजिव से रिलेटेड पड़ेगा। मतलब कि कैसा छापा सर एक बार समझा दो, समझ नहीं आया, चलिए समझा देता हूँ। देखो अब जैसे मान के चलो कि कोई जिसको लाइसेंस इशू नहीं है और वो मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है एक्सप्लोजिव की, या फिर उसको वो ट्रांसपोर्ट कर रहा है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर रहा है, पोजेस करके रखा हुआ है, सेल कर रहा है, तो अगर उसको अलाउड नहीं है या तो वो प्रोहिबिटेड है इस एक्ट के अंदर। हमने देखा था जिसके पहले जो हमने सेक्शन सिक्स और वहाँ पर कवर किया था, हमने देखा था सब कि कोई व्यक्ति है जो प्रोहिबिटेड है अठारह साल से कम का, सिक्स ए याद आ रहा है नहीं आ रहा है? अगर नहीं आ रहा है तो एक बार जाके पहले इस वीडियो को पॉज करो और जाके पहला वाला पार्ट देखो, उसके बाद यहाँ पर आप वापस इसको शुरू करो, तो क्या है लिंक बनी रहेगी, राइट। चलिए, तो ये सारी चीज़ों से रिलेटेड यहाँ पर छापे की बात हो रही है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर है, वैसे भी हम ऑलरेडी डिसाइड कर चुके हैं, एक ही हमारा उसूल है, करता धरता इस एक्ट का कौन है, सेंट्रल गवर्नमेंट है। चलिए, तो अब यहाँ पर क्या बात हो रही है कि सेंट्रल गवर्नमेंट रूल्स बना सकता है, ऑथराइज कर सकता है किसी ऑफिसर को क्या क्या करने के लिए, देख लेते हैं एक बार। टू एंटर, इंस्पेक्ट और examine any place, aircraft, carriage, vessel in which explosive जो है मैन्युफैक्चर हो रहे हैं, पोजेस किया हुआ है, कोई सोल्ड कर रहे हैं, यूज कर रहे हैं, transport, import, export under a licence granted under this act, ये लाइसेंस वगैरह इशूड होगा, ठीक है, तो भी आप इंस्पेक्ट एग्जामिन कर सकते हो। इन विच उनको ये रीजन है टू बिलीव दैट एक्सप्लोजन जो है ना हैज बीइंग और is being manufactured, possess, use, sold in contravention, इस एक्ट का उल्लंघन किया जा रहा है। भले ही से उस व्यक्ति के पास लाइसेंस है, वो बना रहा है, मैन्युफैक्चर, सेल कर रहा है, बट हो सकता है कुछ कंडीशंस जो हैं यहाँ पर इस एक्ट जो बोलता है उसका उल्लंघन हो रहा है, तो इस तरीके के छापे पड़ सकते हैं। बी बात करता है सर्च फॉर एक्सप्लोजिव, एक्सप्लोजिव के लिए सर्च कर सकता है। सी सैंपल्स भी ले सकता है एक्सप्लोजिव का जो वहां पर मिले, बट हाँ पेमेंट कर देना भैया, जितनी वैल्यू है उसका पेमेंट कर देना। एक वो मूवी नहीं है जिसमें वो बोलता है कि फिर हेरा फेरी कि वो डेढ़ सौ रुपया देगा, तो सैंपल अगर चाहिए तो डेढ़ सौ रुपये देखिए आप सैंपल ले सकते हो। देन आगे बढ़ते हैं, डी बात करता है to seize, detain, remove any explosive और ingredient found therein and if necessary destroy भी किया जा सकता है उस एक्सप्लोजिव। मान के चलो सेक्शन सिक्स हमने पढ़ा है, सेक्शन सिक्स की मैंने ट्रिक दी थी कि क्रिकेट से रिलेट किया था हमने कि भाई वो जो जब ग्राउंड के अंदर बॉल होती है ना तो वो क्या है, बम है, बम, उस बम को हमको बाहर फेंकना है तो उसको बोलते हैं भाई सिक्स मारना, ठीक है। तो उससे हमने ट्रिक से याद किया था कि सिक्स जो है वो, अ, एक्सप्लोजिव, स्पेशली एक्सप्लोजिव के बारे में बात की गई थी वहां पर, ठीक है, जो बहुत डेंजर था। अगर उससे रिलेटेड मान के चलो लाइसेंस इनके पास इश्यू है कि एक्सप्लोजिव बनाना है, बट वो तो प्रोहिबिटेड है, अब ऐसा कोई ये बनाएंगे तो उनको रिमूव भी किया जा सकता है, डिटेन भी किया जा सकता है, सीज, सीज भी किया जा सकता है और उस एक्सप्लोजिव को डिस्ट्रॉय वगैरह भी किया जा सकता है। अब जो सर्च वगैरह सीजर से रिलेटेड सीआरपीसी में जो बात हुई है वो प्रोविजंस यहाँ पर अप्लाई हो जाएंगे, ये बोलता है आपका सबसेक्शन टू। वैसे देखा जाए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट स्टिल मैंने आप लोगों से प्रॉमिस किया था कि मैं पढ़ाऊंगा पूरा, तो हम हर एक पॉइंट पढ़ेंगे, बट जहां मैं बता दूंगा इतना इंपॉर्टेंट नहीं है तो बस एक बार रीड मार लेना, क्योंकि ये अगर आपने एक बार पढ़ भी लिया ना तो आपके दिमाग में इस चीज़ को आ तो जाएगा कि हाँ ऐसा ऐसा कुछ है। एटलीस्ट कहीं पर गलती से भी एमसीक्यू बन गए तो आपको ये कहने को नहीं होगा कि सर ने मना करा था, हमने पढ़ा नहीं और बताओ एमसीक्यू आ गया। चलिए आगे बढ़ते हैं, ये आई होप आपको यहाँ पर क्लियर होगा सेक्शन सेवन। आगे बढ़ते हैं सेक्शन एट। अब देखो सेक्शन एट, सेक्शन नाइन और नाइन ए बी ऐसा है, ये इंपॉर्टेंट है, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर हमें ज्यादा फोकस करना है। अब देखो सेक्शन एट हेडिंग से ही हमको समझना है कि अंदर क्या दिया हुआ है। ये अगर आपने ऐसा करते रहे ना तो कुछ टाइम बाद ऐसा हो जाएगा कि आप बस हेडिंग देख के एक अंदाजा लगा लोगे, भले ही आपसे आपने अंदर पढ़ा भी हो चाहे नहीं पढ़ा हो। और फिर ऐसा होगा ना जब आप पढ़ लोगे अंदर से और फिर और ज्यादा आप रिलेट कर पाओगे हेडिंग से, तो चीजें ऑटोमेटिकली आपको याद हो जाएंगी, बाय हार्ट याद हो जाएंगी। अब देखो सेक्शन एट बात कर रहा है नोटिस ऑफ एक्सीडेंट, तो मुझे ये समझ में आ रहा है कि एक्सप्लोजिव एक्ट है हमारा, एक्सीडेंट हो सकता है, नहीं हो सकता है, मान के चलो कहीं पर भले लाइसेंस इशूड है नहीं है, जो भी हो, कोई एक्सप्लोजिव में काम कर रहा है तो एक्सीडेंट होने की संभावना है नहीं है, जान वान जा सकती है किसी की, नहीं जा सकती है, बिल्कुल जा सकती है। तो अगर ऐसा कोई एक्सीडेंट हो तो उसका नोटिस देना है, ऐसा कुछ समझ में आ रहा है मुझे तो। चलिए आगे इसको रीड करते हैं, समझते हैं क्या बात कर रहा है। सबसेक्शन 1 बात कर रहा है whenever there occurs in और अबाउट और in connection with any place जहां पर एक्सप्लोजिव क्या हो रहे हैं, मैन्युफैक्चर्ड, पोजेस, यूज हो रहे हैं, या फिर कोई एयरक्राफ्ट, कैरेज या वेजल उनको कन्वे कर रहा है एन एक्सप्लोजिव और ऑन और from which an explosive is being loaded unloaded, मतलब एयरक्राफ्ट, कैरेज, वेजल में अनलोड या लोड हो रहे हैं एक्सप्लोजिव, वहां पर ऐसी कोई घटना हो गई हो, ठीक है। एनी एक्सीडेंट बाय एक्सप्लोजन, या तो एक्सप्लोजन से या fire attended with loss of human life, मतलब एक्सीडेंट हो गया एक्सप्लोजन से या फायर से और किसी की जान वगैरह चली गई, with loss of human life, या फिर सीरियस इंजरी हो गई किसी व्यक्ति को, ठीक है। और प्रॉपर्टी और a description usually attended with such loss और यूनियन, मतलब प्रॉपर्टी वगैरह को भी डैमेज वगैरह हुआ है। अब देखो इतना समझ में आया क्या बोल रहा है, पहले इतने को समझो क्या बोल रहा है कि एक बार और ऊपर चल लेते हैं कि भाई ऐसा कोई एक्सीडेंट हुआ जहां पर मतलब एक्सप्लोजिव मैन्युफैक्चर वगैरह हो रहे थे, एयरक्राफ्ट में लोड अनलोड हो रहे थे एक्सप्लोजिव, और ये करते वक्त क्या हुआ, एक्सप्लोजन या फायर वगैरह कैसे भी करके कोई दुर्घटना हो गई और उसमें या तो किसी की जान चली गई या बहुत सीरियस इंजरी हो गई है या प्रॉपर्टी वगैरह को कुछ हुआ, तो जो ऑक्यूपायर है प्लेस का, ऑक्यूपायर मतलब भाई जो एक तरीके से ओनर वगैरह जो होगा, ठीक, उस प्लेस का, या master of the aircraft vessel, देखो मास्टर हम ऑलरेडी बता चुके हैं वहां पर, ठीक है, ये आपको मालूम होना चाहिए, मैंने बताया था कि मास्टर और आपको जो भी एक्ट है आपका एक्सप्लोजिव टू डी, ठीक है, डी से धमाका, याद आ रहा है नहीं आ रहा, मैंने ट्रिक भी दी हुई है आपको, तो इस तरीके से आपको मालूम होना चाहिए। तो बोल रहा है कि ऑक्यूपायर ऑफ द प्लेस या मास्टर या फिर कोई व्यक्ति जो इंचार्ज है उस कैरेज का, एज द केस may be within time जैसा कुछ प्रिस्क्राइब्ड होगा, इनको नोटिस देना है कि भैया ऐसा एक्सीडेंट हो गया, और ये भी बताना है कि भाई किसी की जान चली गई है या इंजरी वगैरह हो गई है, किसको, चीफ कंट्रोलर ऑफ एक्सप्लोजिव को and officer in charge of nearest police station. मतलब हमें ये समझ में आया सर आप तो चार्ट से बना के समझा दो ना, इजी हो जाएगा, हम भी बना लेंगे, ठीक है बना देते हैं। ऑक्यूपायर, ठीक है, राइटिंग को बस थोड़ा सा समझ लेना आप, ऑक्यूपायर, मास्टर हो गया, ठीक है, शॉर्ट में बना रहा हूं, ऑक्यूपायर, मास्टर या फिर पर्सन इंचार्ज, ठीक है, ये तीन हैं, अगर कुछ हो जाता है तो ये देंगे नोटिस। अब ये नोटिस किसको देंगे, चीफ कंट्रोलर ऑफ explosives, एंड है और नहीं है, एंड ये देंगे जो नियरेस्ट पुलिस स्टेशन का जो ऑफिसर इंचार्ज होगा, नियरेस्ट पुलिस स्टेशन का जो ऑफिसर होगा इंचार्ज, उसको भी इनको नोटिस देना होगा कि भैया ऐसी ऐसी घटना हो गई है, फलाना व्यक्ति की जान चली गई है या सीरियस इंजरी हो गई है। ये आपका बात करता है सेक्शन 8, इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन बन सकता है। देखो अब क्वेश्चन क्या बनेगा सर ये भी बता दो, बिल्कुल बताएंगे, क्यों नहीं बताएंगे। सेक्शन 8 सबसे पहले तो अगर आना चाहा सेक्शन वगैरह पूछे जा सकते हैं, आपको मालूम होना चाहिए ये चीज़, ठीक है। आपका जो भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो तो सेक्शन जो है स्टार्टिंग में याद मत करना, हमेशा क्या है एक्ट को जब आप पढ़ो तो पहले एक्ट को समझ लो अच्छे से, मतलब कम से कम 3-4 रीडिंग तो एक एक्ट की लगेगी अगर अच्छे से आपको उसको समझना है और याद करना है, तो उसको आप अच्छे से समझो पहली बार, ठीक है। सिर्फ इंटरप्रिटेशन देखो क्या बोल रहा है क्या नहीं बोल रहा है, उसके बाद धीरे धीरे बारीक चीज़ें जैसे कहीं डेट दी है वो याद कर लो भाई कब एनफोर्स हुआ, ठीक है, कहीं पर पेनल्टी दी है वो याद करो। ये फेज बता रहा हूँ मैं, पहले फेज में हमें एक्ट को समझना है, दूसरे फेज में चीज़ों को याद करेंगे, मतलब ऐसा नहीं पहले में भी कोशिश नहीं करेंगे, कोशिश देखो कोशिश करने वालों की हार नहीं होती, कोशिश करते रहना है, बट फेजेस में याद करना है। 3 फेज में पूरा एक्ट ऐसा याद करवा दूंगा मैं आपको कि आप भूल ही नहीं पाओगे उसको, ठीक है। हाँ रिवीजन मस्ट है, ऑब्वियस सी बात है। तो पहले इंटरप्रेट करो एक्ट को, समझो क्या बोल रहा है और थोड़ा थोड़ा फोकस करो चीजों पर। फिर दूसरे में जहां पर डेट्स दी हुई हैं, क्यों? क्योंकि हमें निकालना तो एग्जाम है ना फाइनली, कि बस आपको ज्ञान भरते जाना है अपने अंदर, क्या कर लोगे ज्ञान भर के, निकालना तो एग्जाम है ना। तो पहले फेज में इंटरप्रिटेशन, दूसरे फेज में वो चीज़ों को कि भाई ये पेनल्टी है 3 महीने, 3 साल, 4 महीने, 50,000, 5,000, ये इन पर फोकस करना है। जब ये हो जाएगा फिर आपका जो तीसरा फेज आता है ना, वो आता है कि भाई सेक्शन पढ़ लिए है ना, या फिर हर एक चीज़ को अच्छे से देख लिया, सेक्शन वगैरह पे थोड़ा सा ज़्यादा फोकस कर लिया, या कुछ चीज़ जो हमने फर्स्ट और सेकंड फेज में छोड़ी है वो थर्ड फेज में आ जाती है, आपकी कवर होती है, ठीक है, कि कहीं पर कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है। तो इसलिए फर्स्ट और सेकंड में हम मेन चीज़ों पर फोकस करते हैं और थर्ड में फिर सेक्शन वगैरह पर भी हम थोड़ा सा, और सेक्शन भी ऐसे नहीं कि सारे याद करने, नहीं नहीं नहीं, कभी नहीं, सेक्शन सारे नहीं, जो आपको लग रहा है या आपने एग्जाम ऑब्वियसली आपने इतना तो मैं समझ के चल रहा हूँ कि आपने एग्जाम का थोड़ा सा एनालिसिस किया होगा, किस तरीके के क्वेश्चन आते हैं, किस तरीके के सेक्शन आते हैं, उन पर ही फोकस ज़्यादा करना है। देखो क्योंकि देखो एग्जाम का ना एक मंत्र है, एग्जाम का एक मंत्र है, अगर आपको कोई भी एग्जाम निकालना है तो इसका एक मंत्र है कि देखो क्या होता है ना, कंपटीशन आज की तारीख में बहुत है, तो जो सबसे बन रहा है वो आपसे भी बनना चाहिए, जो सबसे बन रहा है वो आपसे भी बनना चाहिए, और जो किसी से नहीं बन रहा वो अगर आपसे बन जाए तो बढ़िया बात है, नहीं तो एटलीस्ट आप कंपटीशन में तो बने रहोगे कि जो सबसे बना वो आपसे भी बना, तो मतलब आप कट ऑफ के आसपास रहोगे। बट अगर अब देखो जो सबसे बना वही आपसे नहीं बना, मतलब हो सकता है वो सिंपल होगा बट फिर भी आपसे नहीं बना, तो आप कहीं कंपटीशन में हो क्या? आप कहीं भी नहीं हो कंपटीशन के। तो सिंपल मंत्र है कि जो सबसे बने वो आपसे भी बने, और जो सबसे नहीं बन रहा है वो बन गया तो सोने पे सुहागा, और नहीं बना तो ठीक है देखेंगे।
समझ गए? चलो तो सेक्शन 8 आपका हो गया, इंपॉर्टेंट है, बहुत बातें हो गई। सेक्शन 9 पे आते हैं, इंक्वायरी इनटू एक्सीडेंट। अब देखो एक्सीडेंट का नोटिस दिया, अब नोटिस किसको दिया? चीफ कंट्रोलर, ठीक है, और दूसरा साथ ही साथ नियरेस्ट पुलिस स्टेशन। याद आ रहा है, chief controller explosive nearest police station. ऐसा नहीं कि बातें बातें करने में हम भूल ही जाएंगे पढ़ा क्या है, ठीक है। अब इनको बोला तो भाई इंक्वायरी भी तो होगी, ये इंक्वायरी करेंगे नहीं करेंगे कि बस हाँ चलो बता दिया बढ़िया यार अच्छा किया तुमने बता दिया, ऐसा थोड़ी है। तो इंक्वायरी इनटू एक्सीडेंट, दो इसमें कुछ फंडे यहाँ पर इन्होंने बताए हैं, देख लेते हैं क्या क्या है। चलिए इंपॉर्टेंट है, सेक्शन 9 भी इंपॉर्टेंट है, सेक्शन 8 भी एमसीक्यू पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट था। अब मैंने एक बार सेक्शन 8 में कहां से क्वेश्चन बन सकता है, तो ये बन सकता है कि नोटिस किसको भेजा जा रहा है, नोटिस ऑफ एक्सीडेंट किसको भेजा जा रहा है, ये एक्सीडेंट का नोटिस, तो दो लोगों को, चीफ कंट्रोलर एक्सप्लोसिव और नियरेस्ट पुलिस स्टेशन, ये आपका एमसीक्यू है। चलिए आगे बढ़ते हैं, inquiry into accident. Where any accident such as referred in section 8, ऊपर हमने देखा, occurs in or about in connection with place, aircraft, carriage, vessel under the control. अब देखो एक्सीडेंट हुआ, अब ये बोल रहा है कि ये अंडर दी कंट्रोल किसके है, armed forces of union, army के कंट्रोल में है भैया। तो अब क्या होगा, अब इनके कंट्रोल में और ऐसा कुछ घटना हो जाती है तो इंक्वायरी जो है ना into the cause of accident, देखोगे नहीं देखेंगे, ये देखेंगे ना कि क्यों हुआ, कैसे हुआ। अगर कहीं फैक्ट्री में आग लग जाती तो देखते नहीं देखते, कहीं ऐसा तो नहीं कि शॉर्ट सर्किट हुआ हो, तो कॉज क्या है एक्सीडेंट का वो देखा जाएगा। किसके द्वारा देखा जाएगा, तो बोल रहे हैं shall be held by the naval, military और एयरफोर्स अथॉरिटी कंसर्न। तो जो भी आर्म्ड फोर्स है, जो भी आर्म्ड फोर्स है, नेवल है, मिलिट्री, एयरफोर्स जो भी है, वो अपना अपना देखेंगे, वो देखेंगे क्या है कॉज एक्सीडेंट का। And where any such accident occurred in any other circumstances, किसी और सर्कमस्टेंसेस में हुआ तो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट जो हैं वो देखेंगे। तो इससे हमें दो चीज क्लियर हो गई कि आर्मी से रिलेटेड है तो नेवल, मिलिट्री, एयरफोर्स देखेगी, और अगर अदर सर्कमस्टेंसेस है तो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट जो है वो देखेगा इन केस जहां पर ह्यूमन लाइफ का लॉस हुआ है या फिर कोई अदर केस है तो वो अपने डायरेक्ट मजिस्ट्रेट या तो वो खुद ही होल्ड कर लेगा या फिर सबॉर्डिनेट मजिस्ट्रेट को बोल देगा इंक्वायरी करने को। मतलब इंक्वायरी तो होगी, ठीक है, कोई भी केस हो, या तो डायरेक्ट डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट कर रहा है या आर्म्ड फोर्स से रिलेटेड है तो नेवल, मिलिट्री, एयरफोर्स कर रहा है। चलिए सबसेक्शन 2 को जो व्यक्ति होल्ड कर रहा होगा ना इंक्वायरी, जो व्यक्ति इंक्वायरी कर रहा है इस सेक्शन में, उसके पास सारे पावर होंगे मजिस्ट्रेट के जैसे जो सीआरपीसी के अंदर होते हैं इंक्वायरी करते वक्त, ठीक है। तो वो सारे पावर एक्सरसाइज कर सकता है और साथ ही साथ में ये एक्सरसाइज कर सकता है सेक्शन 7 वाले पावर इस एक्ट के। सेक्शन 7 याद आ रहा होगा, इंस्पेक्शन वगैरह से रिलेटेड। सबसे पहला सेक्शन हमने यही पढ़ा था कि मैंने बताया था इतना इंपॉर्टेंट नहीं है इंस्पेक्शन और ये वो वगैरह की पावर आ जाती है। तो इंक्वायरी करते वक्त ये सारी पावर्स होंगी, इंपॉर्टेंट नहीं है सबसेक्शन 2। सबसेक्शन 3 बात कर रहा था पर्सन होल्डिंग एन इंक्वायरी इस सेक्शन में वो रिपोर्ट सबमिट करेगा करता धरता इस एक्ट के को। कौन है करता धरता इस एक्ट का? सेंट्रल गवर्नमेंट। तो ये जो व्यक्ति है जो भी इंक्वायरी कर रहा होगा, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हो या कोई भी हो, वो रिपोर्ट देगा सेंट्रल गवर्नमेंट को। अब रिपोर्ट देगा तो क्या देगा, रिपोर्ट खाली दे देगा? नहीं, उसमें बताएगा कि साहब ये एक्सीडेंट क्यों हुआ, रीजन क्या था और सर्कमस्टेंस वगैरह उससे रिलेटेड जो है ये दे देगा। ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से एमसीक्यू आ सकता है कि इंक्वायरी की रिपोर्ट किसको भेजी जा रही है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट को भेजी जा रही है, ये बात इंपॉर्टेंट है। चलिए अब सेंट्रल गवर्नमेंट सबसेक्शन 4 इतना इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि ये बोलता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट जो रूल्स बना सकता है, प्रोसीजर बना देगा, इंक्वायरी कैसे करे, इनेबल करेगा चीफ कंट्रोलर एक्सप्लोजिव को कि भाई आप प्रेजेंट रहो या रिप्रेजेंट किया जाए आपको इंक्वायरी में, परमिट वर्मिट कर देगा विटनेस को एग्जामिन करने के लिए। तो ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आप इसको एक बार रीड कर लेना बस, और कुछ नहीं। आगे बढ़ते हैं, नाइन ए, सेक्शन नाइन ए बात कर रहा है inquiry into more serious accident, कुछ ज्यादा सीरियस एक्सीडेंट हो गया है तो उसकी इंक्वायरी के बारे में बात करता है। एक्चुअली ये बोलता है कि जब ऐसा कुछ सेंट्रल गवर्नमेंट को लगता है उनके ओपिनियन में कि भाई जो है कि, अ, मोर फॉर्मल कैरेक्टर का वो होना चाहिए थोड़ा सा, मतलब फॉर्मली इसको वो करना होगा कि प्रॉपर इंक्वायरी हो क्योंकि ज़्यादा सीरियस एक्सीडेंट है, तो सबसे पहले तो ये क्या करेंगे, जो सेक्शन 9 में इंक्वायरी हो रही है उसको डिसकंटिन्यू कर देंगे, ठीक है। और फिर क्या कर रहे हैं, ये अपॉइंट कर रहे हैं यहाँ पर चीफ कंट्रोलर ऑफ एक्सप्लोजिव को या फिर कोई अदर कॉम्पिटेंट पर्सन को कि भाई तुम इंक्वायरी होल्ड करो। और जब ये इंक्वायरी होगी और साथ ही साथ में बोल रहा है ये एक या एक से ज़्यादा व्यक्ति को जो लीगल या स्पेशल नॉलेज रखता है एज अ एसेसर एक्ट में, वो इंक्वायरी में मदद करेगा इन लोगों की, भाई जिसको स्पेशल नॉलेज है, ठीक है, वो असेस करेगा किनको, चीफ कंट्रोलर एक्सप्लोजिव को या फिर कोई अदर कॉम्पिटेंट पर्सन को जो यहाँ पर है। तो चलिए इसको रीड कर लेते हैं। नाइन ए का सबसेक्शन 1 बोलता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट अगर इस ओपिनियन में है, भले ही से उन्होंने रिपोर्ट जो है सेक्शन 9 की रिसीव करी या नहीं करी, देखो क्या लिखा हुआ है, whether or not it has received the report of an inquiry under section 9। Section 9 में भी इंक्वायरी हो रही है डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट या फिर वो नेवल मिलिट्री वाली, तो बोल रहा है कि ये रिपोर्ट इनको मिली चाहे नहीं मिली, बट सेंट्रल गवर्नमेंट को लग रहा है इनके ओपिनियन में कि भाई इंक्वायरी जो है ना मोर फॉर्मल कैरेक्टर की होनी चाहिए। ये आपको दिख रहा होगा यहाँ पर क्या बोल रहा है, मोर फॉर्मल कैरेक्टर की होनी चाहिए कि भाई कॉज क्या है एक्सीडेंट का, ये सब पता करने के लिए, ठीक है। तो इन्होंने बोला ये अपॉइंट करेंगे चीफ कंट्रोलर ऑफ एक्सप्लोजिव और साथ ही साथ में या फिर बोल, या तो बोल रहा है साथ ही साथ में नहीं, या फिर कोई कॉम्पिटेंट पर्सन जो इनको ठीक लगता है उसको कर रहे हैं। एंड साथ में ये बोल रहे हैं कि ये अपॉइंट कर रहे हैं एक एक से ज़्यादा पर्सन लीगल या स्पेशल नॉलेज वाले कोई व्यक्ति को जो कि एज अ असेसर इस इंक्वायरी में इनकी मदद करेगा, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। Then where the central government orders an inquiry under this section, वो डायरेक्ट करेगा कि सेक्शन 9 वाली जो पेंडिंग है ना भाई, उसको क्या मतलब है दो दो इंक्वायरी करना है एक में, तो उसको डिसकंटिन्यू कर दो। तीसरा बात करता है जो पर्सन अपॉइंट किया है ना यहाँ पर इंक्वायरी करने के लिए, उसके पास पावर होंगे सिविल कोर्ट जैसे। कैसे पावर होंगे? सिविल कोर्ट जैसे, जैसे कि अंडर सीपीसी में होते हैं। क्या पावर्स होते हैं? बहुत जनरल पावर्स होते हैं कि भाई विटनेस का अटेंडेंस वगैरह, ठीक है, कुछ प्रोडक्शन डॉक्यूमेंट्स वगैरह मंगवाना, उनको मंगवा सकते हो, ठीक है। तो एवरी पर्सन जो रिक्वायर्ड है ना वो क्या करेगा, फर्निश करेगा, ठीक है, वो लीगली बाउंड होगा ऐसा करने के लिए एज पर सेक्शन 176 ऑफ आईपीसी, ठीक है। नॉर्मल है, मतलब बहुत नॉर्मल बातें यहाँ पर हो रही है। देन सबसेक्शन 4 बात करता है कि जो व्यक्ति होल्ड कर रहा है यहाँ पर इंक्वायरी इस सेक्शन में, वो एक्सरसाइज कर सकता है पावर सेक्शन 7। तो यही चीज़ सेक्शन 9 में भी हमने देखी, सेक्शन 7 इंस्पेक्शन ये सब वगैरह, इंस्पेक्ट, सर्च, एग्जामिन, तो ये, ये भी कर सकता है। बहुत जनरल प्रोविजन है, इतना इंपॉर्टेंट ये नहीं है। आगे बढ़ते हैं सबसेक्शन 5।
जो व्यक्ति इंक्वायरी होल्ड कर रहा है इस सेक्शन में वो भी रिपोर्ट भेजेगा सेंट्रल गवर्नमेंट को। सेक्शन 9 में भी भेज रहा था, एक बार देख लेते हैं, आपको बता देता हूं मैं। देखो सेक्शन 9 में भी ये देखो ये रिपोर्ट भेजा है, कहाँ भेजा है, सेंट्रल। करता धरता को सब चाहिए भाई कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा, तो इनको रिपोर्ट भेजना है। यहाँ नाइन ए में भी बोला कि सेंट्रल गवर्नमेंट को रिपोर्ट भेजना है, उसमें क्या होगा, cause of the accident and its circumstances, और साथ ही में अगर इनका कोई ऑब्जर्वेशन है तो वो भी आप ऐड कर दो, विच ही और एनी ऑफ द असेसर, मतलब कौन, कि या तो चीफ कंट्रोलर एक्सप्लोजिव या कॉम्पिटेंट पर्सन या असेसर को कुछ लगता है तो अपना आप ऐड कर दो। सेंट्रल गवर्नमेंट जो है उस रिपोर्ट को क्या करेगी, पब्लिश कर देगी, जिससे ट्रांसपेरेंसी क्रिएट रहे, ठीक है। उसके बाद सेक्शन 6 सब सेक्शन 6 बात करता है सेंट्रल गवर्नमेंट रूल्स बना सकती है, प्रोसीजर कैसे इंक्वायरी होगी क्या होगा, ये सब जो है सेंट्रल गवर्नमेंट बना सकती है, विच इज द कर्ता धर्ता ऑफ दिस एक्ट, राइट। ये नाइन ए था, इंपॉर्टेंट है, 8 9 और नाइन ए इंपॉर्टेंट है। कुछ चीज़ें अब जैसे कि अगर हम यहाँ पर देखें क्या एमसीक्यू बन सकता है, तो मैं तो मैं सबसे पहले सेक्शन 9 बता देता हूँ। इंक्वायरी इनटू एक्सीडेंट हमने बात की, यहाँ से एमसीक्यू क्या बन सकता है, एक तो हो गया आपका ये वाला नेवल मिलिट्री एयरफोर्स, इनसे रिलेटेड कौन कर रहा है, दूसरा डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट पर बन सकता है आपका, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन ये बन सकता है कि रिपोर्ट किसको भेजी जा रही है, तो मैंने आपको बताया सारी रिपोर्टें यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट को ही भेजी जा रही है एक तरीके से, ठीक है। तो कौन जो व्यक्ति इंक्वायरी कर रहा है वो सेंट्रल गवर्नमेंट को रिपोर्ट भेजेगा, एक यहाँ से एमसीक्यू बन सकता है, ठीक है। यही मेन है आपका, बाकी सबसेक्शन 4 इंपॉर्टेंट नहीं है। फिर नाइन ए और इवन सेक्शन भी इंपॉर्टेंट है, इनके सेक्शन पर भी क्वेश्चन आ सकता है। नाइन ए बात करता है inquiry into more serious accident. अब देखो सेक्शन नाइन ए जो है ना, ये बात कर रहा है कि अब सेंट्रल गवर्नमेंट को अगर थोड़ा सीरियस एक्सीडेंट, सीरियस इनको इंक्वायरी चाहिए तो ये किसको दे रहे हैं, ये बोल रहे हैं तो चीफ कंट्रोलर ऑफ एक्सप्लोजिव या फिर कॉम्पिटेंट पर्सन और साथ ही साथ में एक असेसर, तो ये भी इंपॉर्टेंट है, यहाँ एक एमसीक्यू आने की संभावना है। दूसरा, जब नाइन ए की प्रोसीडिंग चल रही होगी तो 9 वाली प्रोसीडिंग का क्या होगा, वो डिसकंटिन्यू होगी। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसको आपको ध्यान में रखना चाहिए, ठीक है। उसके बाद ये सब इंपॉर्टेंट नहीं है कि सिविल कोर्ट जैसी पावर होगी, उसके पास वो वाली पावर होगी, ये जनरल चीज़ है, ठीक है। बस यही यहाँ पर इतना यहाँ तक इंपॉर्टेंट। और रिपोर्ट सेंट्रल गवर्नमेंट के पास जाएगी तो ये तो एक अब जनरल चीज़ हो गई, हमने ऊपर भी देखा। Nine B one of the most important section of this act, इसको जितना स्टार मार्क कर सकते हो कर लो, क्योंकि ये बात कर रहा है पेनल्टी की, कितनी पेनल्टी होगी, जितना भी हमने पढ़ा ना कि किसी ने कॉन्ट्रावेंशन किया सेक्शन 5 में जो रूल्स बना रही है सेंट्रल गवर्नमेंट, जो प्रोहिबिटेड है सेक्शन 6 में, उसमें अगर किसी ने किसी को बेच दिया, उन सब की पनिशमेंट नाइन बी में देखने को मिलती है। इसलिए ये सेक्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बात करता है अगर किसी ने कॉन्ट्रावेंशन किया रूल्स का जो कि सेक्शन 5 में बनाए गए हैं, या फिर कंडीशन जो लाइसेंस जो ग्रांट की गई है जिस कंडीशन पे उसका उल्लंघन किया। अब उल्लंघन कैसे, तो बोल रहे हैं manufacture, import, export of any explosive किया तो पनिशेबल होगा इम्प्रिजनमेंट कितने समय के लिए, 3 साल या फिर फाइन जो कि 5000 रुपए तक का, या फिर दोनों, ठीक है। क्या बोल रहा है, 3 इयर्स और 5000 और बोथ, दोनों भी दिए जा सकते हैं, तीन साल भी दे देंगे, पांच हजार तक की भी सजा हो सकती है। देखो ये याद रखना किस चीज में क्या सजा हो रही है, बोल रहा है मैन्युफैक्चर कर रहे हो या फिर इंपोर्ट या एक्सपोर्ट कर रहे हो, भाई आप इंडिया से या तो बाहर एक्सपोर्ट कर रहे हो या फिर इंडिया में आप इंपोर्ट कर रहे हो, ठीक है, तो सजा क्या है, तीन साल पांच हजार। दूसरा बात कर रहा है कि आप पोजेशन में रखे हो, यूज कर रहे हो या सेल कर रहे हो या ट्रांसपोर्ट कर रहे हो एक्सप्लोजिव, ठीक है, तो पनिशमेंट क्या है, दो साल और तीन हजार रुपये और बोथ। तो यहां पर हो गई दो साल और तीन हजार रुपये, ऊपर क्या थी, ऊपर थी तीन साल और पांच हजार रुपये, ठीक है, दो दो हो गई सजा। इन दोनों को याद रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये दोनों ही एमसीक्यू है। दूसरा तीसरा बात कर रहा है इन एनी अदर केस, इनके अलावा कोई भी केस, एक जनरल स्टेटमेंट हो गया ये, इनके अलावा कोई केस बच रहा है तो फाइन लगाया जाएगा, हजार रुपए तक का फाइन लगाया जा सकता है। इस तरीके के क्वेश्चन काफी देखने को मिलते हैं आपके एग्जाम्स में जो भी एमसीक्यू वाले होते हैं, तो इनको ध्यान रखिएगा। आगे बढ़े, सबसेक्शन टू बात कर रहा है जो भी कॉन्ट्रावेंशन कर रहा है, नोटिफिकेशन जो इशू किया था सेक्शन सिक्स, सेक्शन सिक्स याद आना चाहिए, मैंने ट्रिक दी थी आपको याद करने की, और अब हमने डिस्कस भी किया था, क्रिकेट से रिलेट किया था कि भाई जो गेंद है वो क्या है, बम है, बम, उसको बाहर भेजना है। तो सेक्शन सिक्स बात करता है स्पेशली जो, अ, ज़्यादा डेंजरस एक्सप्लोजिव होते हैं, अगर ऐसा कोई नोटिफिकेशन सेंट्रल गवर्नमेंट ने इशू किया था और उसका उल्लंघन किया, उसमें आपने क्या किया भाई, प्रोहिबिटेड था, आपने मैन्युफैक्चर किया, पोजेस किया, इंपोर्ट किया उस एक्सप्लोजिव को, पनिशमेंट ज़्यादा मिलेगी, कितनी मिलेगी, तीन साल और पाँच हज़ार रुपये, ये सबसे ज़्यादा पनिशमेंट है साइड की। तो थ्री इयर्स जो ऊपर भी हमने देखी, और फाइव थाउजेंड रुपीज़ फाइन या फिर दोनों से भी किया जा सकता है। देन बात करता है यहाँ पर दूसरा पॉइंट आ जाता है, in case of importation by water, तो जो ओनर मास्टर है वेजल का, ठीक है, in case of importation by air, तो वो owner and master of aircraft आ गया, मतलब वेजल कह लो, बोट कह लो, एयरक्राफ्ट कह लो, जो इनके ओनर या मास्टर हैं, ठीक है, अगर उनसे एक्सप्लोजिव इंपोर्ट वगैरह किया जा रहा है तो अगर इनके पास कोई रीजनेबल एक्सक्यूज नहीं है तो पनिशमेंट कितनी दी जा सकती है, पांच हजार रुपये तक की punishment each be punishable with fine of five thousand rupees. Important है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन है, मैं फिर से दोहरा रहा हूँ बार बार, अगर मैं इतना दोहरा रहा हूँ तो आप समझ लो कि आपको कितनी बार इसका रिवीजन करना है याद करने के लिए, राइट। चलिए सबसेक्शन थ्री बात करते हैं। सबसेक्शन थ्री बात कर रहा है कि जो कोई क्या कर रहा है, manufacture, sell, transport, import, export कर रहा है, पोजेस कर रहा है एक्सप्लोजिव, किसके कॉन्ट्रावेंशन में, सिक्स ए के ए के। याद आ रहा होगा अठारह साल से कम है, कन्विक्शन याद आ रहा है, नहीं आ रहा है, सिक्स से नहीं आ रहा है तो वापस जाके पढ़ के आओ, जो पहला वाला जो इस वीडियो में हमने बात की थी वहां पर काफी इस पे चर्चा हुई थी। तो अगर उसका उल्लंघन किया, ठीक है, या फिर सेल कर रहा है, डिलीवर, डिस्पैच कर रहा है एक्सप्लोजिव, काहे के कॉन्ट्रावेंशन में, छह के बी, सिक्स के बी का कॉन्ट्रावेंशन कर रहा है, तो पनिशमेंट क्या होगी? तो बोल रहा है तीन साल और विथ फाइन और विथ बोथ, एक्सटेंड कर सकता है थ्री इयर्स तक का, और फाइन वगैरह लगाया जा सकता है या फिर दोनों। क्या बोल रहा है? जो कोई भी मैन्युफैक्चर सेल वगैरह कर रहा है सिक्स ए, मतलब कुल मिलाकर आप ऐसे इसको याद कर सकते हो, सिक्स ए और सिक्स बी का कॉन्ट्रावेंशन हो रहा है तो सिक्स ए सिक्स बी का कॉन्ट्रावेंशन हो रहा है तो ये पनिशमेंट होगी। देन सी बात कर रहा है in contravention of the provision of section eight. अभी हमने पढ़ा भाई नोटिस के बारे में था, नोटिस देना रहेगा, एक्सीडेंट होता है। अगर भाई आप एक्सीडेंट देने, एक्सीडेंट हुआ उसका नोटिस देना नहीं पाए, भूल गए, नेग्लिजेंस हो गई आपकी तरफ से, नहीं दिया नोटिस, फेल हो गए, तो पनिशमेंट है। कितना फाइन लगेगा? पाँच सौ रुपये, फाइव हंड्रेड रुपीज तक का फाइन लग सकता है। और अगर एक्सीडेंट हुआ और वहां पर किसी की जान गई है और तब आप फेल हो गए नोटिस देना, तो इम्प्रिजनमेंट भी हो सकता है तीन महीने और विथ फाइन थ्री मंथ्स। ये पता है ऐसे क्वेश्चन पे क्यों एमसीक्यू नजाने बन जाते हैं ज़्यादातर, इस तरीके के जो सिंपल क्वेश्चन होते हैं ना कि भाई किसी की जान चली गई, आप नोटिस देना भूल गए, क्या पनिशमेंट दी जा सकती है इस एक्ट के अंदर? तो पनिशमेंट है तीन महीने और फाइन। और सिर्फ अगर जान वान नहीं गई, सिर्फ एक्सीडेंट हुआ है तो पाँच सौ रुपये। बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन है भाई, इसको अच्छे से याद कर लेना, रिवाइज कर लेना। आगे बढ़ते हैं nine C. Nine C offence by companies, बहुत ही सिंपल सा सेक्शन है। prevention corruption act, आपने कितने सारे एक्ट पढ़े होंगे जहां पर हमने देखा कि अगर ये अपराध है, अभी तक हमने देखा कोई व्यक्ति कर रहा है, अब अगर मान के चलो कंपनी कर रही है तो क्या, सिंपल सी बात है, जो उस कंपनी को चला रहा है, कौन चला रहा है कंपनी को? डायरेक्टर हो गए, कंपनी सेक्रेटरी हो गई, सीए हो गए, सीएफओ, सीईओ हो गए, मतलब जो व्यक्ति जो रिस्पॉन्सिबल है, जिनके पास चार्ज है कंपनी का, जो कंपनी को रन करते हैं, जो डिसीजन मेकर है उस कंपनी के, या जिनकी सहमति से वो काम हुआ है, ऑब्वियस सी बात है वही तो लायबल होंगे, ठीक है। बट हाँ, यहाँ पर एक डिफेंस भी है कि भाई अगर वो अगला व्यक्ति बोले कि सर मुझे मालूम ही नहीं था, है ना, अगर उसको वाकई में नहीं मालूम था, या फिर वो बोले कि, या तो बोले कि मुझे नॉलेज ही नहीं, या फिर वो बोले कि मैंने पूरी कोशिश की थी इसको प्रिवेंट करने के लिए बट नहीं हुआ, तो ये जो है ये एक्सेप्शन है और ये प्रोविजन के अंदर दिया हुआ है, ठीक है। इसको रीड नहीं करेंगे, काफी बार हम पढ़ चुके हैं, बहुत सारे एक्ट में मैंने बताया हुआ है, तो इसको हम बस ऊपर समझ लेंगे, जो मैं बता रहा हूँ एग्जैक्ट वही है, आप रीड करोगे आपको समझ में आ जाएगा। देन यहाँ पर सबसेक्शन टू बात कर रहा है कि जो भी यहाँ पर लायबल होंगे अगर जिनकी सहमति से हुआ है, देखो कनीवेंस मतलब होता है सहमति से हुआ है, ठीक है, कंसेंट या कनीवेंस, ठीक है, तो यहाँ पर या फिर उनके निग्लेक्ट पे हुआ है, तो जो डायरेक्टर, मैनेजर, सेक्रेटरी और कोई भी अदर ऑफिसर ऑफ कंपनी जो कि, अ, रिस्पॉन्सिबल है उनको चलाने के लिए, वो गिल्टी होंगे और उनको पनिशमेंट मिलेगी। अब यहाँ पर उन्होंने ए बी में बता दिया कंपनी अगर बॉडी कॉर्पोरेट है और इंक्लूड करता है फर्म वगैरह या अदर एसोसिएशन ऑफ इंडिविजुअल, और डायरेक्टर अगर फर्म की बात करें तो पार्टनर वगैरह ये इसमें इंक्लूड करता है। बहुत ही सिंपल सा एक्ट है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है या है कह सकते हो आप, क्योंकि prevention corruption act में इस पर क्वेश्चन बनते हैं बट अदर एक्ट्स में नहीं बनते, तो एक बार बस एक जनरली इसको पढ़ लेना, ध्यान रखना है और कुछ नहीं है। अब जो है ना ऑलमोस्ट आपका एक्ट खत्म हो चुका है। अब जो दस से अठारह है ना, बहुत ही छोटे-छोटे सेक्शंस हैं, इतने मतलब कुछ इंपॉर्टेंट है कुछ नहीं भी है, ठीक है। तो चलिए इसको फटाफट देखते हैं, जरा में एक्ट आपका कंप्लीट हो जाएगा। देखिए सबसेक्शन सॉरी सेक्शन 10 बात कर रहा है फोरफीचर ऑफ एक्सप्लोजिव। अब यार इसकी हेडिंग देख के ही समझ में आ रहा है एक्सप्लोजिव को फोरफीट कब करोगे, जब आप या तो आपके पास लाइसेंस नहीं होगा और आप बना रहे होगे, या लाइसेंस होगा बट एक्ट का कोई कॉन्ट्रावेंशन किया होगा और छापा पड़ा आपके यहाँ, और जब छापा पड़ा, छापा कहाँ पड़ेगा, सेक्शन 7 याद आ रहा है नहीं आ रहा है इंस्पेक्शन वाला, तो जब वहाँ छापा पड़ेगा तो अगर कोई एक्सप्लोजिव मिलेंगे तो सरकार फॉरफिट भी कर सकती है। अब देखो इसको रीड कर लेते हैं। When a person is convicted, कोई अपराध जो आपने इस एक्ट के अंदर किया आप कन्विक्ट हो गए, ठीक है। When a person is convicted of an offence जो कि इस एक्ट में पनिशेबल है या फिर रूल्स आपने उल्लंघन किया है, तो जो कोर्ट है ना जो कन्विक्ट की आपको, वो डायरेक्ट कर देगी कि जो एक्सप्लोजिव पकड़ाए गए हैं आपके पास से, या फिर इंग्रेडिएंट उन एक्सप्लोजिव को बनाने के लिए कुछ पकड़ाए गए, या फिर कोई सब्सटेंस कुछ पकड़ाया गया है ना जो आपने उससे रिलेटेड अपराध किया है, उसको क्या किया जाए, फोरफीट किया जाए। सिंपल सा है, कुछ इसमें समझने सा है, कुछ भी नहीं है। आगे बढ़ते हैं, सेक्शन 11 और भी छोटा सेक्शन है, बहुत ही सिंपल सा बात कर रहा है डिस्ट्रेस ऑफ एयरक्राफ्ट और वेजल। बोल रहा है भैया कि जो ओनर है या मास्टर कह लो आप एयरक्राफ्ट का, वेजल का, ठीक है, अगर उसको कोई फाइन वाइन लगाया गया इस अपने कोई ऑफेंस किया होगा, है ना, हमने देखे नहीं देखे अभी नाइन बी में कितने सारे ऑफेंस की बात की गई थी, एक बार वापस से फटाक से एक नजर मार लो जल्दी से, ठीक है। देखो कितने सारे ऑफेंस यहाँ पर पाँच सौ रुपये, ठीक है, पाँच हज़ार रुपये। अगर यहाँ पर मान के चलो कोई फाइन लगाया गया ऐसे ओनर पर, मास्टर पे, वेजल के, तो अगर वो नहीं देता है ना, तो in addition to any power जो उनके पास है कि उसको कंपेल कर सकते हो आपकी फाइन दो भैया तुम, अगर तब भी नहीं दे रहे हो तो बोल रहे हैं, क्या बोल रहे हैं कि अगर तुम नहीं दे रहे हो ना, तुम्हारा एयरक्राफ्ट बेच देंगे, तुम्हारा एयरक्राफ्ट में जो फर्नीचर लगे होते हैं ना, जो बोलते हैं कि अपनी कुर्सी की पेटी बांध लीजिए, वो फर्नीचर बेच देंगे। सोचो अब जहाज में सीट ही नहीं है, लोग खड़े होके जा रहे हैं, चलेगा क्या? नहीं चलेगा। तो बोल रहे हैं कि अगर फाइन नहीं दोगे तो हम ऐसा कर सकते हैं, फर्नीचर वर्नीचर बेच देंगे, जो वेजल है, अपैरल फर्नीचर, उसका भी वेजल वगैरह बोर्ड वगैरह का भी ये शिप का भी ये बेच सकते हैं, ठीक है। बस इनको क्या मतलब है, इनको अपने फाइन से मतलब कि इनको तो इनका फाइन माँगता। चलो आगे बढ़ते हैं, सब सेक्शन ट्वेल्व, सेक्शन ट्वेल्व बात कर रहा है अबेटमेंट अटेम्प्ट। इस तरीके के क्वेश्चन देखने को मिलते हैं और इस तरीके के क्वेश्चन आते भी हैं, तो बहुत ही सिंपल है, हमें समझ में आ ही गया। अबेटमेंट और अटेम्प्ट से रिलेटेड हर एक सेक्शन कुछ कुछ अलग तरीके से बात करता है। कुछ सेक्शन बोलते हैं कि अगर आप अबेट करा, अटेम्प्ट करा तो कम पनिशमेंट होगी, कुछ बोलते हैं कि अगर आपने अबेट अटेम्प्ट किया तो जो पनिशमेंट एक्ट में जो एक्चुअली आपने कमिट किया होता वही पनिशमेंट होगी। तो यहाँ पर दूसरा वाला केस है, बोल रहा है कि कोई व्यक्ति अगर अबेट करता है within the meaning of IPC, abettor, ठीक है, 107 से चालू होता है, मालूम होगा, तो whoever abets within the meaning of IPC, तो जो कमीशन है ना ऑफेंस का, अगर आपने ऑफेंस वगैरह किया पनिशेबल है इस एक्ट में, तो बोल रहा है उसका अटेम्प्ट भी पनिशेबल होगा, और जो ऑफेंस आपने किया है and in such attempt does any act towards the commission of the same, आपने क्या किया, देखो दो चीजों के बारे में बात कर रहा है। पहला बोल रहा है whoever abets within the meaning of IPC the commission of an offence, जो कि इस एक्ट के अंदर पनिशेबल है उसका अबेट हो रहा है, या फिर बोल रहा है अटेम्प्ट किया आपने कमिट करने के लिए ऐसा कोई ऑफेंस और उस अटेम्प्ट में आपने कोई काम किया उस ऑफेंस का कमीशन करने के लिए कोई एक स्टेप उठाया, ठीक है। अगर किसी को मारना है तो आप चाकू रस्सी वस्सी लेके आए, ये क्या है, ये एक तरीके से आप towards the commission of that आपने कोई काम किया, कोई एक्ट किया, है ना। या फिर मारना था आपने बंदूक बंदूक बिल्कुल तान के एम लगा रहे हो, इस तरीके से उन्होंने बोला कोई आपने एक्ट किया towards the commission of the same, तो वो भाई पनिशमेंट, और पनिशमेंट क्या मिलेगी, as if he had committed the offence, मानो आपने अपराध कर दिया, उसको उस तरीके से पनिश किया जाएगा। तो अबेटमेंट और अटेम्प्ट की ये यहाँ पर सजा इन्होंने सेक्शन 12 के अंदर बताई हुई है। आगे बढ़ते हैं, सेक्शन 13 बात करता है power of arrest without warrant person committing dangerous offences. अब देखो ये क्या बोल रहा है, सेक्शन 13 बोल रहा है पावर टू अरेस्ट, बिगर वारंट के अरेस्ट करने की बात कर रहा है ऐसे व्यक्ति को जो क्या कमिट कर रहा है, डेंजरस ऑफेंसेस कमिट कर रहा है। तो सिंपल है, देख लेते हैं इसको क्या बोल रहा है। चलिए, whoever is found committing any act जो कि पनिशेबल है इस एक्ट के अंदर या फिर रूल्स में दिया हुआ है, and which tends to cause, क्या एक्सप्लोजन कॉज हो सकता है या फायर हो सकता है ऐसे कोई प्लेस पे जहां पर एक्सप्लोजिव मैन्युफैक्चर हो रहे हैं या स्टोर किए जाते हैं, या फिर कहीं रेलवे पर या पोर्ट पर या फिर कहीं कैरेज वैरेज में एयरक्राफ्ट वेजल के अंदर रखे हुए हैं, may be apprehended without a warrant. तो बोल रहा है अगर कोई व्यक्ति कहीं प्लेन को उड़ाना चाहता है, रेलवे में अटैक करके उड़ाना चाहता है, कहीं पर स्टोर है, मैन्युफैक्चर होते हैं एक्सप्लोजिव, उस फैक्ट्री को उड़ाना चाहता है, तो ये भाई डेंजरस ऑफेंस हो गया, नहीं हो गया, खतरनाक हो गया। मोगैम्बो याद आ रहा नहीं आ रहा है? मोगैम्बो हमारे खैर इस एक्ट में तो बड़ा ही अच्छा काम कर रहा था, वो तो लाइसेंस वाइसेंस लेने के लिए अप्लाई अप्लाई कर रहा था। तो अब मान के चलो यहाँ पर अगर ऐसा कोई व्यक्ति करता है और उसको, तो ये बोल रहे हैं कि उसको विदाउट वारंट, वारंट लाने की, देखो वारंट लाने बैठे तो, तो खेल हो जाएगा जब तक तो, ठीक है, जब तक तो दिवाली मन जाएगी। तो दिवाली ना मने, मतलब दिवाली ना गलत सेंस में कि ना मने, ऐसा पटाखे वटाखे ना फूट जाए एक्सप्लोजिव, तो क्या होगा, सबसे पहले पकड़ो उस व्यक्ति को। तो बोल रहा है कि may be apprehended without a warrant by a police officer. अब यहाँ पर लोगों को बता दिया कौन कौन उसको पकड़ सकता है, police officer, occupier, agent, servant वगैरह को भी बोल दिया तुम भी पकड़ लो भैया, और अदर पर्सन जो ऑथराइज है बाय दी ऑक्यूपायर, ऑक्यूपायर द्वारा कोई ऑथराइज है तो वो भी उसको एप्रीहेंड कर सकता है, और बाय एनी एजेंट, सर्वेंट और अदर पर्सन जो कि ऑथराइज है रेलवे एडमिनिस्ट्रेशन द्वारा, क्योंकि रेलवे का भी तो नाम है, तो रेलवे में भी ऐसे व्यक्ति जो है उसको एप्रीहेंड कर सकते हैं, या फिर कंजर्वेटर ऑफ द पोर्ट और officer in charge of the airport, ये सब उसको क्या कर सकते हैं, उसको रिमूव करेंगे उस प्लेस से जहां से उसको अरेस्ट किया, एप्रीहेंड किया है, और उसको भेज देंगे मजिस्ट्रेट के समक्ष, मजिस्ट्रेट के पास उसको भेज दिया जाएगा। ये बस सेक्शन 13 सिंपल सा है, कुछ नहीं है। डेंजरस ऑफेंस, कहीं उड़ाना उड़ाना चाह रहा है किसी चीज़ को एक्सप्लोजन से, फायर से, तो उसको मतलब देखा हमने सभी कोई पकड़ सकता है एक तरीके से, ठीक है, उसको पकड़ के मजिस्ट्रेट के समक्ष लिया जा रहा है। ये सेक्शन 13 बात कर रहा है। सेक्शन थोड़ा सा ध्यान इसको रख लेना, बाकी तो आपको जनरली अगर कुछ आएगा तो आपसे बन जाना है। चलिए section 14, saving and power to exempt. अब ये सेविंग क्लॉज है, सेक्शन 14 क्या है, ये सेविंग क्लॉज है।
देखो अब सेविंग क्लॉज जनरली आपको मालूम होगा उस चीज को सेव कर लेता है एक तरीके से। तो यहाँ पर क्या बोल रहा है कि जो भी इस एक्ट में दिया हुआ है वो अप्लाई नहीं करेगा किसके ऊपर, armed forces of the union या फिर जो उनकी ऑर्डिनेंस फैक्ट्री होती है ना, जहाँ पर उनका जो वो बनता है, अ, गन वन या इस तरीके से कुछ भी उनके लिए चीज़ें बनती हैं, उन पर अप्लाई नहीं होगा, सिर्फ तीन सेक्शन को छोड़ के। वो तीन कौन से हैं, एट नाइन नाइन, ये आपका एमसीक्यू है, ठीक है, ये आपका एमसीक्यू है। क्या बोल रहा है, nothing in this act shall apply to the manufacture, possession, use, transport, importation of any explosive, किसके ऊपर, आर्म्ड फोर्सेस के ऊपर, by any of the armed forces और उसकी जो ऑर्डिनेंस फैक्ट्री है या कोई भी अदर एस्टेब्लिशमेंट है इन फोर्सेस की, ठीक है, in accordance with the rules regulation made by the central government, उन पर अप्लाई नहीं होगा। अप्लाई क्या होगा, एट नाइन नाइन ए, वो के बारे में बात करते हैं, बोलते हैं नोटिस ऑफ एक्सीडेंट, ठीक है, इंक्वायरी करना या फिर एक अलग से इंक्वायरी फॉर्मल कैरेक्टर की बिछाई जा रही है जो हमने अभी देखा, ठीक है, तो एट नाइन नाइन ए अप्लाई होगा। इसके अलावा कुछ भी इस एक्ट में दिया है अप्लाई नहीं होगा आर्म्ड फोर्सेस के ऊपर। दूसरा बात कर रहा है by any person employed under the central government और under a state government in execution of this act, तो इन पर भी नहीं लगेगा। किसी व्यक्ति को एम्प्लॉय किया सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट ने इस एक्ट को एग्जीक्यूट करने के लिए, तो उन पर भी नहीं लगेगा एट नाइन नाइन ए के अलावा। तो इंपॉर्टेंट है, इसको थोड़ा सा पढ़ लेना, इसको अच्छे से देख लेना, अंदर की चीज़ें इसकी इंपॉर्टेंट है जो मैंने बता भी दिया आपको कहाँ से एमसीक्यू बन सकता है। सबसेक्शन टू बात कर रहा है सेंट्रल गवर्नमेंट चाहे करता धरता है कुछ भी कर सकते हैं भैया बड़े लोग, तो by notification in the official gazette ये एग्जम्प्ट कर सकते हैं एब्सोल्युटली, या फिर कंडीशन वगैरह लगा सकते हैं, ठीक है। क्या करेंगे लगा के, इम्पोज कर देंगे कि भाई any exclusive explosive and any person और क्लास ऑफ पर्सन जो है एग्जम्प्ट हो गए इनके प्रोविजंस ऑफ दिस एक्ट से या रूल से, ठीक है। मतलब या तो कंप्लीटली एग्जम्प्ट कर दिया, जैसे कि या तो देखो कंप्लीटली मतलब बिल्कुल ही नहीं लागू होगा, या फिर जैसे कि आर्म्ड फोर्सेस पे बोला है एट नाइन नाइन ए लागू है, मतलब कंडीशनल है एक तरीके से, तो सेंट्रल गवर्नमेंट यार करता धरता है कुछ भी कर सकते हैं। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट है, यहाँ भी एमसीक्यू बनने के चांसेस है कि क्या एग्जेम्प्ट किया जा सकता है, तो बस छोटा सा है ध्यान रख लेना, सेंट्रल गवर्नमेंट एग्जेम्प्ट कर सकती है, राइट। देन आगे आता है सेक्शन फिफ्टीन बात कर रहा है, ये भी सेविंग क्लॉज एक तरीके से बोल रहा है कि ये जो एक्ट है ना ये अफेक्ट नहीं करेगा प्रोविजन आर्म्स एक्ट के, और इतना ही इंपॉर्टेंट है, बाकी जो प्रोविजो है इतना कुछ खास इंपॉर्टेंट है नहीं कुल मिलाकर। तो आपको यही याद रखना है कि जो भी ये एक्ट है ना ये अफेक्ट नहीं करेगा आर्म्स एक्ट के प्रोविजन। एमसीक्यू बना तो यहीं से बनेगा, प्रोविजन में ऐसे कोई खास दम है नहीं, आप रीड करोगे सिंपल सा समझ में आ जाएगा। चलिए तो ये हो गया सेक्शन फिफ्टीन। तो देखो इस, इस जो इस तरीके के सेक्शन होते हैं ना जहाँ पे ज़्यादा कुछ नहीं होता है, तो वहां पर सेक्शन ही इंपॉर्टेंट हो जाता है कि भाई आर्म्स एक्ट, जैसे क्वेश्चन क्या बनेगा मैं बताता हूं आपको एमसीक्यू, कि आर्म्स एक्ट पर जो है आपका एक्सप्लोजिव एक्ट अप्लाई नहीं होता, ये किस सेक्शन में बोला गया, सेक्शन पंद्रह, पंद्रह ए, पंद्रह बी, सेक्शन सिक्सटीन, सिक्सटीन ए, सिक्सटीन बी, इस तरीके से बना देंगे, ठीक है, क्योंकि इससे, इसके अंदर जो है सेक्शंस ए बी सी करके हमने देखे हैं कि दिए हुए।
तो ये आपको ध्यान रखना है, सेक्शन 15 जो है अप्लाई नहीं, ये बोलता है कि कुछ भी जो इस एक्ट में दिया हुआ है वो अफेक्ट नहीं करेगा आर्म्स एक्ट 1959 को। इसके ऊपर हमने पढ़ चुके हैं, आर्म्स एक्ट हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, सेक्शन 16। सेक्शन 16 भी सेविंग क्लॉज है, सेव कर रहा है सो लायबिलिटी अंडर अदर लॉ। अब देखो ये जो सेव है ना, ये किसी पर्सन को नहीं, खुद को सेव कर रहा है, लॉ खुद को सेव कर रहा है। क्या बोल रहा है? बोल रहा है कि भैया अगर देखो इस एक्ट में कुछ जो भी दिया है ना, ये प्रिवेंट नहीं करता किसी पर्सन को, ये जो एक्ट है ये प्रिवेंट नहीं करता किसी पर्सन को प्रोसिक्यूशन से किसी अदर लॉ में। मतलब अगर अदर लॉ में आपके ऊपर कोई लाइबिलिटी आई, मतलब देखो आपने इस एक्ट में कुछ कॉन्ट्रावेंशन किया और सपोज करो आपने 2-3 एक्ट और हैं उनके अंदर कॉन्ट्रावेंशन किया, ठीक है, कोई भी एक्ट ले लो आप, कोई भी आपके दिमाग में जो एक्ट आ रहा हो, C R P C, I P C, कुछ भी ले लो आप, एक फॉर एग्जाम्पल आपने वहां भी ऑफेंस किया यहाँ भी किया, तो भाई ये एक्ट ऐसा नहीं बोलता कि सिर्फ यहीं के लिए आप लाइबल होगे, ठीक है, ये ऐसा प्रिवेंट नहीं करता। तो मतलब कुल मिलाकर है कि इस एक्ट में ये प्रिवेंट नहीं करेगा प्रोसिक्यूशन से under any other law for any act और ओमिशन जिसके लिए आपने ऑफेंस किया है उस इस एक्ट में, या फिर रूल्स में, या फिर आप कहीं और अदर लॉ में लाइबल हो। एंड अगर बात आए ना कि यहाँ पर पनिशमेंट मिल रही है 3 साल और कोई दूसरे लॉ में आपने जो सेम उल्लंघन किया मिल रही है 5 साल, तो जो हायर पनिशमेंट है ना वो दी जाएगी, ठीक है। तो बोल रहा है कि और from being liable under other that law to any other और हायर पनिशमेंट और penalty than that provided by this act और दोज रूल्स, तो भाई हायर पनिशमेंट भी आपको दी जा सकती है, ठीक है। ये कुल मिलाकर बात कर रहा है, मतलब कुल मिलाकर बेसिक चीज क्या बोल रहा है कि भाई ये एक्ट प्रिवेंट नहीं करता आपको प्रोसिक्यूशन से कोई अदर लॉ में, ठीक है। चलिए देन प्रोविजो बात करता है दैट अ पर्सन जो है ना पनिश नहीं किया जाएगा twice for the same offence. Obviously बात है, हमें मालूम है, हमने कॉन्स्टिट्यूशन भी पढ़ा हुआ है कि एक ऑफेंस के लिए दो बार किसी को पनिशमेंट नहीं मिलती। चलिए आगे बढ़ते हैं, सेक्शन 17 बात कर रहा है एक्सटेंशन के बारे में। देखो अब ऑलमोस्ट एक खत्म है, बस 17 है थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, ये हमें देखना है, यहाँ से भी एमसीक्यू बनने के चांसेस है, अदरवाइज ऑलमोस्ट खत्म है। बोल रहा है central government time to time notify कर देगा ऑफिशियल गैजेट में कि एक्सप्लोजिव, मतलब मान के चलो कुछ और इनका नया निकल के आया, भाई टेक्नोलॉजी कितनी डेवलप हो रही है, ना जाने किस चीज़ से क्या बना दे रहे हैं, तो बाद में पता चलता है कि यार और कुछ भी एक्सप्लोजिव हो सकता है, तो वो डिक्लेयर कर देंगे कि ये सब्सटेंस जो है ना ये भी आज से एक्सप्लोजिव की कैटेगरी में आ जाएगा, जो सेंट्रल गवर्नमेंट को लग रहा है कि ये डेंजरस है टू लाइफ और property by reason of its explosive property, कि जब ये फूटेगा तो भाई अच्छा खासा धमाका कर सकता है, ऐसा कोई बम बम ऐसा कुछ बन जाए, तो ये डिक्लेयर कर देंगे कि ये भी एक्सप्लोजिव की कैटेगरी में। तो लोग क्या करेंगे कि भाई उसके लिए लाइसेंस लगेगा, हर किसी के पास ऐसे नहीं बिक रहा होगा, ठीक है। तो उस चीज़ को रेगुलेट करने के लिए, प्रोहिबिट रूल करने के लिए ये ऐसा किया जाता है, यही बस यहाँ पर लिखा हुआ है और उसको माना जाएगा deemed to be an explosive within the meaning of this act, और कुछ यहाँ पे काम का नहीं है। तो सेक्शन 17 जो है एक्सटेंशन, मतलब एक तरीके से एक्सप्लोजिव जो टर्म है ना वो टू डी के अंदर दिया हुआ है। पहला एमसीक्यू तो यही है सबसे बेसिक भैया, ऐसा मत भूल जाना, नाम ही जो एक्ट का है वही नहीं मालूम आपको कहाँ पर डिफाइन है, वो चीज़ इंपॉर्टेंट है। तो उस चीज़ को क्या है थोड़ा सा बढ़ा रहे हैं, ठीक है, उसका क्राइटेरिया मतलब वाइडन कर रहे हैं उसकी वो जो रेंज है, ठीक है।
देन सेवनटीन ए लास्ट है, बस 18 तो आप नहीं भी पढ़ो चलेगा। सेवनटीन ए बात कर रहा है डेलीगेशन की, पावर टू डेलीगेट, कि भाई सेंट्रल गवर्नमेंट कौन सी पावर अपनी डेलीगेट कर सकता है। अब इंपॉर्टेंट ये नहीं है कौन सी कर सकता है, इंपॉर्टेंट ये है कि कौन सी नहीं करेगा। सेंट्रल गवर्नमेंट जो है बाय नोटिफिकेशन ऑफिशियल गैजेट में डाल के डायरेक्ट कर सकता है कोई भी पावर या फंक्शन जो उसको एक्सरसाइज कर सकता है वो इस एक्ट के अंदर, other than the power under section 5, 6, 6 से 14, 17, ये जो है ना ये डेलीगेट नहीं कर सकता। सेंट्रल गवर्नमेंट नोटिफाई करेगा ऑफिशियल गैजेट में और डायरेक्ट कर देगा कि भाई ये पावर है ना, ये व्यक्ति एक्सरसाइज कर सकता है, बट कौन सी पावर नहीं कर सकता, 5, 6, 6 से 14 एंड 17। तो ये आपका एमसीक्यू है, ये आप ध्यान रख लेना, इंपॉर्टेंट चीज है, क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। Main relation to such matter subject to condition as if any it may specify in the notification be exercise और performed also by such officer authority subordinate to central government या फिर स्टेट गवर्नमेंट या उसका अथॉरिटी जो सबॉर्डिनेट है स्टेट गवर्नमेंट की, वो एक्सरसाइज कर सकते हैं। बट कौन सी नहीं, मैंने बोला ना कौन सा नहीं, वो इंपॉर्टेंट है। मतलब कुल मिलाकर डेलीगेशन है, समझ में आता है हमको कि हाँ भाई खुद की पावर डेलीगेट कर रहे हो, मतलब जो हम करते जो डिसीजन लेते वो कोई और ले रहा है हमारे बदले, ये डेलीगेशन है, ठीक है। अब डेलीगेशन तो है बट बोल रहा है कि 5, 6, 6 ए, 14 और 17 इन सेक्शन की पावर डेलीगेट नहीं हो सकती, ठीक है। एक्सरसाइज परफॉर्म कर सकते हो under this act other than the power जो यहाँ पर दी हुई है, तो ये इंपॉर्टेंट है, ये एमसीक्यू। 18 क्या बात करता है, 18 बोलता है procedure for making publication and confirmation of rule, कि जो हमने देखा ना पब्लिक करे, जो रिपोर्ट सेंट्रल गवर्नमेंट को दी जाएगी वो पब्लिक, पब्लिश, उसको पब्लिश करती है, तो उसके बारे में डिटेल है, प्रोसीजर है, आप इसको रीड कर लेना, कुछ ऐसा खास नहीं है और एमसीक्यू बनने के भी चांसेस नहीं है। ये आपका एक्ट यहाँ पर पूरा पूरा कंप्लीट होता है। आई होप आपको समझ में आया होगा, ठीक है। एक्ट को हमने काफ़ी अच्छे से कवर किया, दो पार्ट में कवर किया है, पहले में हमने 1 टू 6 किया था, फिर हमने दूसरे में 7 टू 18 किया है। तो आई होप कि आपको एक्ट जो है प्रॉपर तरीके से समझ में आया होगा। देन मिलते हैं कोई नए एक्ट के साथ अगले दिन। चलिए।